Welcome back, मैं हूं मानसी और आप सभी देख रहे हैं SeaLord News। आज विश्व स्तर पर रेडियो दिवस मनाया जा रहा है। आइए इसके बारे में कुछ बातें कर लेते हैं और इसके इतिहास के बारे में भी जान लेते हैं। हर साल दुनिया भर में 13 फरवरी को World Radio Day मनाया जाता है। इसकी थीम भी रखी जाती है। इस बार की थीम है Evolution the world is always changing, यानी विकास के साथ दुनिया भी विकसित हो रही है। यह रेडियो के लचीलेपन और स्थिरता को दर्शाता है। दुनिया हमेशा बदल रही है, इसलिए रेडियो अनुकूलन और नवाचार करता है। इस दिन को मनाए जाने की शुरुआत वर्ष 2012 में की गई थी। आपको बता दें, रेडियो एक ऐसा जनसंचार का माध्यम है जिसके जरिए अभी तक असंख्य लोगों तक संदेशों को पहुंचाया जा चुका है, खासकर गांव, कस्बों और ऐसी जगहों पर रहने वाले लोग जहां जनसंचार का कोई और माध्यम पहुंचना आसान नहीं है। इन जगहों पर आज भी रेडियो कम्युनिकेशन का प्रमुख माध्यम है। आइए जानते हैं क्या है रेडियो। रेडियो की उत्पत्ति लैटिन शब्द रेडियस से हुई थी। दरअसल इसका मतलब है रे। इस शब्द को 20वीं शताब्दी में अन्य वायरलेस तकनीक से रेडियो को अलग करने के लिए उपयोग किया गया था। आइए जान लेते हैं रेडियो के इतिहास के बारे में। दुनिया में रेडियो प्रसारण का इतिहास काफी पुराना है। कनाडा के वैज्ञानिक रेगिनाल्ड फेंसडेन ने 24 दिसंबर 1906 को रेडियो प्रसारण की शुरुआत की थी। 1918 में ली द फोरेस्ट ने न्यूयॉर्क के हार्बर ब्रिज इलाके में दुनिया का पहला रेडियो स्टेशन बनाया था, लेकिन पुलिस ने इसे अवैध करार दे इसे बंद कर दिया। अगर भारत की बात करें तो वर्ष 1936 में भारत में सरकारी इम्पीरियल रेडियो ऑफ इंडिया की शुरुआत हुई थी, जो आज़ादी के बाद ऑल इंडिया रेडियो या आकाशवाणी बन गया। आज आकाशवाणी के 231 केंद्र तथा 373 ट्रांसमीटर हैं तथा इसकी पहुंच निन्यानवे प्रतिशत लोगों तक है। रेडियो के विस्तार में भारतीय वैज्ञानिक डॉक्टर जगदीश चंद्र बसु का योगदान काफी अहम है। आज भारत में रेडियो ने अपनी पहुंच बढ़ाई है और यह बेहद शानदार स्तर पर है, जहां एक तरफ सरकारी रेडियो स्टेशन द्वारा जनता तक ज्ञान का भंडार पहुंचाया जाता है, वहीं प्राइवेट रेडियो स्टेशन जनता को एंटरटेन करते हैं। हालांकि आज भी गैर सरकारी रेडियो यानी प्राइवेट रेडियो चैनल्स में समाचार या सामाजिक विषयों पर बात करना बंद है या उस पर पाबंदी है।